आज की इस वीडियो में आपको सिखाएंगे Facebook video पे thumbnail कैसे लगाया जाता है। अगर वीडियो पे एक अच्छा और प्रोफेशनल thumbnail को अगर आप लगाएंगे तभी आपका वीडियो पे कोई भी क्लिक करके देखेगा तो आपका वीडियो पे ज़्यादा व्यू जाएगा, ज़्यादा रीच मिलेगा और वीडियो वायरल हो जाएगा। दोस्तों यहाँ देखिए एक वीडियो है जिस पे हम thumbnail लगा कर रखे हैं। अगर दोस्तों आपको भी सीखना है Facebook video पे thumbnail कैसे लगाया जाता है तो इस वीडियो को शुरू से ले करके लास्ट तक जरूर देखें। तो वीडियो को शुरू करते हैं। वीडियो पे thumbnail लगाने के लिए सबसे पहले आप creator studio को ओपन कर लें। अगर अभी तक आप creator studio को डाउनलोड नहीं किए होंगे तो प्ले स्टोर में जा करके सबसे पहले आप creator studio को डाउनलोड कर लें। अगर आपको डाउनलोडिंग नहीं करने आ रहा है तो इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिए हैं, वहां से भी आप डाउनलोडिंग कर सकते हैं। अब जिस भी वीडियो पे आपको thumbnail लगाना है उस वीडियो पे एक बार आपको क्लिक करना है। देखिए आप फर्स्ट वाला जो वीडियो है इसी पे हम thumbnail लगाना चाहते हैं तो इसी पे एक बार हम क्लिक करते हैं। उसके बाद दोस्तों देखिएगा नीचे में पेंसिल का एक आइकन रहेगा, इसी पे एक बार आपको पेंसिल वाले आइकन पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ सामने में देखिएगा लिखा रहेगा thumbnail, उसका नीचे लिखा रहेगा ऐड, तो इसी पे एक बार आपको क्लिक करना है। अब जो भी thumbnail आप लगाना चाहते हैं सिंपल उसी पे एक बार आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों देखिएगा ऊपर में लिखा रहेगा नेक्स्ट, तो नेक्स्ट पे एक बार आपको क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ नीचे में देखिएगा लिखा रहेगा सेव, तो सेव वाले ऑप्शन पे एक बार आपको क्लिक कर देना है। अब आपका thumbnail जो है लग जाएगा। देखिए दोस्तों यहाँ पे thumbnail लग चुका है। तो इस प्रकार से आप अपने वीडियो पे thumbnail लगा सकते हैं। तो मुझे विश्वास है दोस्तों आपको समझ में आ गया होगा कि Facebook video पे thumbnail कैसे लगाया जाता है। अगर इस चैनल पे आप नए आए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय हिंद।